ब्राजील में होने वाले फुटबॉल वर्लकप में अब बस कुछी दिनों की देरी है और उसके बायाद ये खेल पूरी दुनिया को अपने आगोश में ले लेगा लेकिन खेलों की चकाचौंध पर्यावरन पर भारी पड़ेगी जर्मनी में हुए 2006 के वर्लकप में को फ्रेंडली बनाने की कोशिश की जा रही है वर्लकप हो या लीग के मुकाबले फुटबॉल अपने साथ रोमांच और उत्साह लाता है स्टेटियूम के अंदर और बाहर फैंस की भीड रहती है लेकिन अब वैग्यानिक जानना चाहते है कि फुटबॉल वर्लकप या उलिम्पिक जैसे बड़े खेल आयो जिन स्योटू उत्सर्जन में कैसी भूमिका निभाते है स्टेट उल्मर को लगता है कि जैसा हाल 2010 वर्लकप में दक्षन अफरीका में हुआ वैसा ही इस साल ब्राजील में होगा हाँ हैरानी वाली बात है कि नतीजे मिलते जूलते हैं डर्बन में सी यो टू जैसा असर करने वाली ग्रीन हाउस कैसों का उतसर्जन 26 लाग टन के बराबर रहा अनुमान है कि ब्राजील में 27 से 29 लाग टन होगा ब्राजील बीते कुछ साल से दिन रात वर्लकप की तैयारियों में जुटा है स्टेडियम निर्मान तो परियावरन को होने वाले नुकसान की छोटी सी कड़ी भर है सबसे ज्यादा ग्रीन हाउस गैसें तो दर्शकों के स्टेडियम तक पहुँचने में निकलती है अनुमान है इन गर्मियों में दुनिया भर से करीब 6 लाख फैंस प्राजील पहुँचेंगे 40 लाख लोग दूसरे शेहरों से मैच देखने के लिए उडान भरेंगे मनाउस से रियो जे जनेरो जाने में ही विमान को 4 गंटे लगते हैं इसकी कीमत पर्यावरन चुकाएगा अगर आप इसे बाट कर देखें कि जितने लोग वहां फ्लाइट के जरीए मैच देखने जाएंगे वो निश्चत तोर पर बड़ी संक्या में सी उटू छोड़ेंगे जोकि विमान तो केरोसीन से ही उड़ेगा उसके बाद स्टेडियम और दूसरी चीजों की बारी आती है मैं ये भी कहूँगा कि यहां टिकाउपन का भी कॉंसेप्ट है फुटबॉल संक का कॉंसेप्ट है कि वर्ल्ड कब के हर स्टेडियम में सोलर पैनल लगाये जाए साजिदार स्टेडियम में फील्ड मैनेजमेंट पर भी ध्यान दे रही है काम बहुत सारा है वर्ल्ड कब में निकलने वाली सियो टू अंतरिक्ष में छे हजार रॉकेट छोड़ने के बराबर है प्राजील जैसे विशाल देश का ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन उन्तिस लाख टन होता है और उसके मुकाबले ये मात्रा बहुत कम है लेकि नुकसान तो फिर भी होता है वैग्यानिक लगातार इस बात की चेतावनी दे रहे हैं कि ग्रीन हाउस गैसों के उत्सरजन को फॉरण कम करना होगा ऐसे में खेल आयोजनों पर भी ध्यान देना होगा जाहिर है वो हमारी जिन्दगी का हिस्सा है जब हम ये देख रहे हैं कि जलवाईू परिवर्तन के लिए ग्रीन हाउस कैसे जिम्मेदार है तो इसके हर कारण को देखना होगा खेलों को भी ताकि हम सीओ टूट सरजन को घटा सके हैं शुरुआत प्राजील से हो चुकी है इससे हर किसी को सीख लेनी होगी पैग्यानिक चाहते हैं कि भविश्य में खेल आयो जग इको फ्रेंडली रास्ते अपना है